केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्रालय के तहत सिविल लाइंस nagpur में दक्षिण मध्य सांस्कृतिक केंद्र ने nagpur में स्थानीय थिएटर कलाकारों, लोक नृत्य के लिए एक मंच प्रदान करने के लिए हर महीने कार्यशालाओं का आयोजन किया जाएगा। इसके अलावा बच्चों के रचनात्मक पहलुओं को बढ़ावा देने के लिए एक ग्रीष्मकालीन शिविर का आयोजन किया जाएगा। दक्षिण मध्य सांस्कृतिक केंद्र के निदेशक प्रोफेसर सुरेश शर्मा ने आज निदेशक का पद संभालने के बाद पहली बार मीडिया से बातचीत करते हुए ऐसी जानकारी दी। बच्चों के संपूर्ण व्यक्तित्व विकास के लिए प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा में रंगमंच को शामिल किया जाना चाहिए। इस मौके पर सुरेश शर्मा ने यह भी कहा कि नई शिक्षा नीति में नृत्य और गायन के साथ-साथ पहली बार प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा में थिएटर को भी शामिल किया गया है। शर्मा ने बताया कि हमने दक्षिण मध्य सांस्कृतिक केंद्र के प्रशासनिक भवन का निर्माण जल्द पूरा करने के लिए एक बैठक भी की है।
देखिए, मेरा नाम प्रोफेसर सुरेश शर्मा है। मुझे अभी अतिरिक्त प्रभार मिला है वो दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र का। वैसे उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र प्रयागराज का मैं निर्देशक हूँ। तो ये जो अतिरिक्त प्रभार मिला है, मुझे ये नहीं पता कि ये हमारे पास अतिरिक्त प्रभार कब तक ही रहेगा, लेकिन जब तक भी रहेगा, ए, हमारी सोच यही है कि हम जितना भी रचनात्मक और सकारात्मक काम इस क्षेत्र के लिए, इस केंद्र के लिए कर सकें तो ये हमारे लिए उचित रहेगा और मैं करना चाहूँगा। जहाँ तक कि nagpur की बात है, बहुत कम समय में nagpur को जितना हमने जाना और समझा है, मुझे इस कैंपस में ये लगा कि इस कैंपस में शहर के लोगों की, आवाजाही जो है वो उस तरह से, कहा जाए सशक्तता के साथ नहीं है। मुझे लगता है कि ये एक जगह ऐसी होनी चाहिए, क्योंकि सांस्कृतिक केंद्र है, कि लोगों को लगे कि आज हम चलते हैं, सांस्कृतिक केंद्र चलते हैं, आज वहाँ पे ये है, कल वहाँ ये होना है या अगले हफ्ते ये होने जा रहा है। लोगों को इंतज़ार रहे कि सांस्कृतिक केंद्र में अगर हम जाएं तो हमें कुछ ना कुछ कलात्मक ज़रूर देखने को मिले और कुछ देखने के साथ-साथ हम थोड़ा समय वहाँ व्यतीत कर सकें, थोड़ा सा बैठ के गपशप कर सकें, कोई ऐसा वातावरण या कोई ऐसी जगह वहाँ निश-, सुनिश्चित की जाए। मुझे लगता है कि यहाँ पे बहुत संभावनाएं हैं कि जो नवोदित कलाकार हैं वो यहाँ आएँ, आचार विचार करें, आपस में बहसबाजी करें, कहानीकार हैं, उपन्यासकार हैं, कवि हैं, आए बैठे चाय पिए, गपशप किए, एक दूसरे को जो नया क्या लिखा है वो एक दूसरे को सुनाएं, क्रिटिसाइज़ करें, एक दूसरे से झगड़ा करें। ये वो जगह सांस्कृतिक रचनात्मक कार्य की जगह होनी चाहिए जो केंद्र की अपनी जगह है और केंद्र में ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो मेरी कोशिश ये रहेगी कि हम, ए, अगर हम साप्ताहिक नहीं तो मासिक यहाँ पे कोई ना कोई एक निरंतर कार्य करें, सांस्कृतिक, कभी हम स्टेज कर प्ले करें, कभी हम क्लासिकल का करें, कभी फोक डांस का करें, कभी हम, ए, कहानियों की रीडिंग करें, कभी उपन्यास का कुछ हिस्सा नए कहानीकार उपन्यास जिन्होंने लिखा है हम उनकी एक बैठकी करें, आइए बैठिए हम बातचीत करते हैं, चर्चा करते हैं, नया क्या है। तो इस तरह की चीज़ों को लेकर के मैं कार्य करना चाहता हूँ यहाँ पे। और अगर शहर के लोगों का सहयोग रहेगा तो ज़रूर सफल होंगे।
दक्षिण मध्य सांस्कृतिक केंद्र के अधिकार क्षेत्र के तहत छह राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, गोवा और महाराष्ट्र के कलाकारों और कला के कार्यों के दस्तावेजीकरण के साथ साथ पुस्तिकाओं के प्रकाशन के संदर्भ में परियोजनाएं शुरू की गई है। शर्मा ने बताया कि लुप्तप्राय कलाओं की जीवित रखने के लिए एक कार्यशाला का भी आयोजन किया जाएगा। सांस्कृतिक कार्यक्रमों को कवर करने वाले पत्रकारिता छात्रों को एक कार्यशाला के माध्यम से सांस्कृतिक क्षेत्र में रिपोर्टिंग करने के तरीके के बारे में भी प्रशिक्षित किया जाएगा। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।